Hi guys this is Meghna आज हम करने वाले हैं nag tibba trek और अभी मैं जिस जगह पे खड़ी हूँ ये Pantwari विलेज है जहाँ से बेसिकली हम nag tibba trek को स्टार्ट करेंगे। पहले मैं आप इसको विलेज को दिखा देती हूँ कि ये विलेज कैसा लगता है। गाइस बेसिकली ये Pantwari विलेज है जो Dehradun से चार के घंटे की ड्राइव पर है। हम लोगों ने ये ट्रैक बन बंजारा साइड से बुक किया था तो हम न्यू दिल्ली से पहले Dehradun पहुँचे। Dehradun से बन बंजारा ने हमें पिक किया और चार घंटे की ड्राइव के बाद ये Pantwari विलेज आया है। इस रेस्टोरेंट में उन्होंने हमारा लंच ऑर्गेनाइज़ किया हुआ था। यहाँ पे हमने लंच किया और कुछ ही देर में हम अपना ट्रैक को शुरू करने वाले हैं। लिटिल रॉक स्टार, अपना नाम बताओ।
कैली।
सी, छोटे किड्स भी आप अपने ट्रैकिंग पे अब जाने वाले हैं तो इससे आप इंस्पिरेशन ले सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ बड़े ही नहीं बच्चे भी आ सकते हैं। Guys basically this was a starting point of a trek. First of all meet our guide Gaurav जो हमें ट्रैक पे लेके गए थे। हम लोगों का आठ लोगों का ग्रुप डिसाइड हुआ था जो एक साथ इस ट्रैक पे जाने वाला था। So we were very excited for nag tibba trek because काफ़ी कुछ सुना है इस ट्रैक के बारे में। आगे बढ़ते हुए सबसे पहले एक शिव जी का बहुत ब्यूटीफुल सा टेम्पल मिला और विलेज ब्यूटी देखते हुए हम आगे बढ़े। बट जैसे कि साइट पे मेंशन होता है it's a five six kilometre moderate track, but मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा। जो लोग फर्स्ट टाइम इस ट्रैक पे आए थे उनके लिए तो डिफ़िकल्ट था ही। मैं पहले भी ट्रैक पे गई हूँ लेकिन मुझे भी ट्रैक ये थोड़ा टफ लगा। सो आप पहले पूरी आइटनरी रीड आउट करके साइट पे तभी आप इस ट्रैक को बुक करो। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए कि आपके शूज़ कंफर्टेबल होने चाहिए, बैग लाइट वेटेड होना चाहिए और आपके पास at least two to three water bottles होनी चाहिए बिकॉज यहाँ पे पानी के ऑप्शन बहुत ही कम है। हमें काफ़ी डिस्टेंस तक हमें बिल्कुल भी पानी नहीं मिला। बट एक अच्छी बात थी कि वेदर अच्छा था, सो हमने अपना ट्रैक स्मूथली कवर अप किया और आगे बढ़ते हुए हमें बहुत दूर जाने पर ही हमें कुछ गांव वाले मिले और एक दो पॉइंट मिले जहां नींबू पानी अवेलेबल था। So finally we got some relief. But problem ये है कि यहाँ का रास्ता इतना सिंपल नहीं है, काफ़ी अपने आप को पुश करना पड़ा हमें। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हो कि रास्ता इतना इजी नहीं है, तो आपको शूज़ आपके कंफर्टेबल होने चाहिए। और ये हमें ट्रैक दो दिन में कवर अप करना था, तो फर्स्ट डे हमें बेस कैंप तक जाना था जहाँ पे हमारे टेंट्स का अरेंजमेंट है। और ये फाइनली हम लोग अपने बेस कैंप के पास पहुँच गए हैं जहाँ पे हमें और फेलो ट्रैकर्स मिले जो कि बेस कैंप में रुकने वाले थे। तो अब हम नियरली अपने बेस कैंप के पास हैं जहाँ पे टेंट्स अरेंजमेंट हुआ है। और ये देखिए जैसे कि वीडियो में दिखाया गया है कि ये ये हमारे टेंट्स हैं। तो टेंट्स काफ़ी अच्छे थे, अरेंजमेंट बहुत अच्छा था। टेंट्स में फूड अरेंजमेंट काफ़ी अच्छा था। इवनिंग में जैसे कि हम लोग सनसेट के आसपास पहुँचे थे वहाँ पे बेस कैंप तक तो वहाँ पे स्नैक्स का अरेंजमेंट था और आउटसाइड यहाँ पे बैठने का अरेंजमेंट काफ़ी अच्छा था। फ़ोटोज़ के लिए बहुत अच्छा पॉइंट था ये सनसेट के साथ। तो हमने काफ़ी इंजॉय किया और यहाँ पे हमने रात को मस्ती करके डिनर करके रेस्ट किया और नेक्स्ट डे के लिए हम फिर रेडी हुए। गाइस हम अब अपना डे टू स्टार्ट करने वाले हैं। हम लोगों को ढाई बजे उठा दिया गया बट हमने डिसाइड किया कि हम लोग चार बजे ट्रैक स्टार्ट करेंगे बिकॉज़ बहुत अंधेरा था और रास्ता इतना क्लियर नहीं था। तो हम लोगों ने चार बजे स्टार्ट किया, जो हमसे पहला बैच था वो दो बजे निकल गए थे तो वो सनराइज़ से पहले ही समिट पे पहुँच गए थे। हम लोग थोड़ा लेट हो गए थे बट वेदर बहुत ही अच्छा था तो हम लोगों को बहुत मज़ा आया। हम लोगों ने म्यूज़िक इन्जॉय करते हुए, आपस में मस्ती करते हुए हमने रास्ते को कवर अप किया। लिटिल कैली भी पूरे अच्छे से उसने ट्रैक को एंजॉय किया। आई वॉज़ अमेज्ड कि एक फाइव इयर्स ओल्ड किड आपका पूरा ट्रैक अपने आप से कर रही है तो बहुत ही अच्छा था। लेकिन बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि कुछ पानी की कमी की वजह से आप अपने आप को अनवेल फील कर सकते हैं तो आप मेडिसिन कैरी करें प्रॉपरली ताकि आप ट्रैक के बीच में आपको प्रॉब्लम नहीं हो और आप अच्छे से ट्रैक को एंजॉय कर पाएँ। बिकॉज़ जितना भी रास्ता इस वीडियो में मैं आपको दिखा रही हूँ, वहाँ पे पानी के ऑप्शंस बहुत ही कम है, इवन ना के बराबर है, आपको पानी कहीं नहीं मिलेगा। तो जो भी पानी आप कैरी कर रहे हैं, आपको पूरा ट्रैक जाने से लेकर आने तक आपको उसी में कवर अप करना पड़ेगा। बिल्कुल आपको ट्रैक में बहुत मज़ा आएगा बिकॉज़ बिल्कुल फॉरेस्ट एरिया आपको लगेगा, इतना अच्छा वे है nag tibba trek का। तो आप अपनी नेक्स्ट ट्रैकिंग ऑप्शन में nag tibba को कंसीडर कर सकते हैं। अब बस बिल्कुल सनराइज़ हो ही गया था, हम लोग समिट के पास ही पहुँचने वाले हैं। तो हम <laughs> यहाँ पे लोग जो और भी आए हुए हैं उन लोगों ने कैंपिंग की हुई थी बिल्कुल समिट के पास ही। जिन्होंने किसी की साइट के थ्रू बुक नहीं किया, अपने आप से आए, तो उन्होंने समिट के पास ही कैंपिंग करने का ऑप्शन चूज़ किया था। और सनराइज़ अभी हो चुका है। फ़ोटोज़ क्लिक करने के यहाँ पे बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं, आप किसी भी फ़ोटोज़ को यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और बस दिस इज़ इट। ये हम लोग, ये समिट है nag tibba trek का। हम लोग अपनी जर्नी को पूरा करके nag tibba trek के समिट पे पहुँच चुके हैं। Finally we did it. And यहाँ पे आने के बाद सबकी एनर्जी बिल्कुल डाउन हो गई है, तो आप देख सकते हो कि को कौन कहाँ पर है किसी को नहीं पता, but all were in a mood to relax for some time और वेदर को और वहाँ पे इंजॉय करना है। और यस, हम लोगों को बहुत मज़ा आया nag tibba trek करके। यहाँ पे अगर आप किसी की साइट के थ्रू आते हो तो काफ़ी काफ़ी आप फ्रेंड्स बना सकते हो। हम लोगों का भी एक ग्रुप बन गया। और समिट जो एरिया था वो बहुत सुंदर था। दिस इज़ द पॉइंट कि जहाँ पे आके आप, आपका ट्रैक कंप्लीट होता है और कुछ दिन, कुछ टाइम रेस्ट करने के बाद, रिफ़्रेशमेंट लेने के बाद, फ़ोटोज़ क्लिक करने के बाद आप वापस आना शुरू करते हो यहाँ पे। आपको बहुत मज़ा आएगा, बहुत अच्छा लगेगा समिट पे आके। तो आप nag tibba trek एक बार ज़रूर आओ, ये बहुत अच्छा है विद ऑल द प्रिकॉशनरी। ऐसे और भी एक्सपीरियंसेस मैं आपके साथ शेयर करूँगी, so please subscribe my channel. Thank you.